तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि युएशे को एक दूसरा डीमन मिल जाता है, जो कि उसे उसके होली ट्री से दोबारा रियूनाइट करा देता है। उस ट्री पर हाथ रखने के बाद युएशे को पता लग गया था कि हमारा डेविल डीमन पूरी तरीके से ठीक है। वहीं अब ये दोनों मिलकर अपने क्लैन मेंबर्स को वापस ढूँढने वाले थे। दूसरी तरफ़ वांग हाओ युएशे को ढूंढते हुए किसी गाँव पहुँच जाता है और जब वो उन गाँव वालों के साथ मस्ती कर रहा था तो लिंगिया विलेज में काफ़ी और मेंबर्स आ गए थे अटैक करने के लिए। इस पार्ट की स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि उस लड़की को देखने के बाद छोटू ड्रैगन कह रहा था कि ये फिफ्थ लेवल पर है ब्राइट रियल्म की। वहीं दूसरी तरफ़ उस पर्सन को देखने के बाद गाँव वाले काफ़ी बुरी तरीके से डर रहे थे। वो लड़की तो कहती है कि मैं यहाँ पर इसलिए आई हूँ क्योंकि मेरा ये छोटा सा इंसेक्ट तुम्हें रोक नहीं पाया। पता चलता है कि ये अपने इंसेक्ट का यूज़ करते हुए वहाँ के बीस्ट को कंट्रोल कर रही थी, जिन्हें कि वांग हाओ मारता जा रहा था। तो ये देखकर वो चेक करने आ गई कि आखिर कौन सा पावरफुल बंदा है जो कि उसके इतने खतरनाक बीस्टों को मार रहा है। छोटू ड्रैगन उसकी बातें सुनने के बाद वांग हाओ से पूछ रहा था कि क्या तुम इस लड़की को जानते हो? इससे पहले कि वांग हाओ कोई रिस्पॉन्स कर पाता, पीछे से लिंगिया आकर एक एरो शूट कर देती है, जो कि उनमें से एक बंदे को जाकर लग गया था। लिंगिया अपना तीर कमान लेकर आ जाती है फाइट करने के लिए। वो तो कह रही थी कि बड़ों को परेशान करने से पहले छोटों से तो निपट लो। वहीं दूसरी तरफ़ उसके विलेज चीफ जाकर सामने वाले एक पर्सन को एक जोरदार पंच मारते हैं, जिससे कि उसकी हालत भी खराब हो जाती है। और यहाँ पे छोटू ड्रैगन और जीए सोच रहे थे कि इतनी देर से ये बुढ़ा बस कमज़ोर होने का नाटक कर रहा था। अब ये सब देखने के बाद उस लड़की को गाँव वालों पे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आने लगता है तो वो अपना हंटर निकाल कर उनके ऊपर अटैक करने वाली थी। पर वांग हाओ उसके हंटर अटैक को ब्लॉक करते हुए कहता है कि पहले मुझसे तो निपट लो। वांग हाओ का झटका इतना ज़्यादा ज़बरदस्त था कि वो पीछे हट जाती है। वो खुद को संभालते हुए कह रही थी कि कितने क्रूअल हो तुम, लेकिन मुझे तुम्हारा ये अंदाज काफ़ी पसंद आया। पर इसके साथ ही क्यों ना तुम्हें थोड़ा सा सबक सिखाया जाए। ये बोलने के बाद वो अपने वेपन से लगातार वांग हाओ पर हिट करने की कोशिश कर रही थी। दूसरी तरफ़ उनमें से एक गुंडा हमारी लिंगिया के वेपन को पकड़ लेता है, ये कहते हुए कि अब कैसे अटैक करोगी तो मैं भी देखता हूँ। पर लिंगिया तो उसके कंधे के ऊपर चढ़कर अपने वेपन की डोरी से उसका गला दबाते हुए कह रही थी कि ऐसे फाइट करूँगी। उस गार्ड को तकलीफ़ हो ही रही थी कि तभी विलेज चीफ आकर उसे एक जोरदार पंच दे मारते हैं और वहीं दूसरे वाले ओल्ड मैन आकर उसके मुँह पे चम्मच दे मारते हैं, जिससे कि तो उस गार्ड की हालत देखने लायक होती है। वहीं गाँव वाले ने ऐसा करते हुए दूसरी गार्ड को भी जलाना शुरू कर दिया था, जिससे वो चीखने लगती है और हमारे गाँव वाले बिना स्पिरिचुअल पावर के इस तरीके से अपने ओपोनेंट से फाइट कर रहे थे। पर अब ये देखने के बाद उन्हें समझ आ जाता है कि उन्हें इन्हें हल्के में नहीं लेना चाहिए तो वो अपनी स्पिरिचुअल पावर को रिलीज़ करना शुरू कर देते हैं, जिससे कि उनके इस पावर की वजह से काफ़ी सारे लोग हिट होकर पीछे गिर गए थे। वहीं वांग हाओ अब तक मोजू का काफ़ी ज़्यादा बुरा हाल कर चुका था। वो तो कहता है कि लगता है तुमने सही से अपनी पावर की प्रैक्टिस नहीं की। ये देखने के बाद मोजू समझ जाती है कि वांग हाओ अपने कल्टीवेशन को छुपा रहा है, वो उसकी सोच से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ये जानने के बाद वो ज़ोर से हँसते हुए कह रही थी कि अब तुम जैसे ट्रेजर को जब मैं अपने मास्टर के आगे पेश करूँगी तो वो काफ़ी ज़्यादा खुश होने वाले हैं। ये बोलकर वो उस इंसेक्ट की हेल्प से काफ़ी अजीब सी वेव रिलीज़ करना शुरू कर चुकी थी, जिस वेव के कांटेक्ट में आने वाले पर्सन का दिमाग काम करना बंद हो जाता है और हमारे वांग हाओ की हालत भी काफी ज्यादा खराब हो गई थी, वो ठीक से खड़ा भी नहीं हो पाता। ये देखकर मोजो कहती है कि ये छोटा सा इंसेक्ट इस पावर को इनहेरिट करता है, वो तो बड़े बड़े मॉन्स्टर्स को काबू कर लेती है, तो तुम जैसा इंसान क्या चीज है, तुम्हारी पावर भी इसे रेजिस्ट नहीं कर सकती। वांग हाओ की कंडीशन देखने के बाद यहाँ पे छोटू ड्रैगन को काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा था। वो जिए पे गुस्सा निकालते हुए कहता है कि तुम्हारी वजह से वांग हाओ की आज ऐसी हालत हुई है। वो तो कहती है कि मैंने क्या किया। वो कहता है कि तुम्हारी पावर को इनहेरिट करने की वजह से वो कितनी बुरी बुरी माइंड कंट्रोलिंग सिचुएशन से गुजरा है, जिसकी वजह से देखो उसका दिमाग कितना ज्यादा कमजोर हो गया है। यहाँ दूसरी तरफ मोजो वांग हाओ से कह रही थी कि आप इस मोमेंट को एंजॉय करो जब तुम वीक फील करोगे। ये बोलकर वो उसे जबरदस्त हिट देती है, जिसकी वजह से वांग हाओ वॉल से टकराते हुए काफी पीछे पहुंच जाता है। अभी भी उसे अच्छा फील नहीं हो रहा था, उसके सर में लगातार पेन हुए जा रहा था, पर वो नोटिस करता है कि उसके आसपास के लोगों पर कितनी बड़ी मुसीबत आ गई है। वहीं लिंग या वांग हाओ की ऐसी हालत देखने के बाद अपने वेपन से अटैक करके उसकी हेल्प कर रही थी, पर इस छोटी सी लड़की के अटैक का क्या ही असर होता उस पे। वो तो सभी गांव वालों पर माइंड फोर्स लगा रही थी, जिसकी वजह से अब सभी को पेन होने लगता है। इधर दूसरी तरफ मोजो अपने गार्ड से कहती है कि इस आदमी को छोड़कर इस गांव में मौजूद सभी लोगों को जान से मार दो, एक भी इंसान जिंदा नहीं बचना चाहिए। ये बात सुनने के बाद जैसे ही एक गार्ड उनमें से एक बच्चे को मारने के लिए अपने वेपन को उठाता है, उसका अटैक उस बच्चे पर नहीं लग पाता, क्योंकि वांग हाओ अब अपने डीमन फॉर्म में आ गया था, जहां जैसे ही वो अपने डिमोनिक ऑरा को रिलीज करना शुरू करता है, ये देखने के बाद मौजू की हालत खराब हो गई थी। वांग हाओ का तो पूरा अपीयरेंस ही चेंज हो गया था, जिसे देखने के बाद वहाँ मौजूद सभी लोग काफी ज्यादा शॉक हो जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ मोजू को दिख जाता है कि हमारा वांग हाओ असल में मिंगसो फोर्थ लेवल पर है, जो कि उनकी तरफ तेजी से बढ़ते हुए अब एट लेवल पर अपग्रेड हो चुका है। ये देख कर तो उसकी सांसें रुकनी शुरू हो जाती हैं कि ये कितनी तेजी से अपने लेवल को इंक्रीज कर रहा है, ये इंसान है या मॉन्स्टर। पर वांग हाओ उनसे कह रहा था, क्या हुआ, तुम लोगों की हालत खराब हो गई, तुम्हारे अंदर इतनी भी हिम्मत नहीं है कि तुम अपना चेहरा दिखा सको और चले हो फाइट करने, तुम लोगों की मुझसे पंगा लेने की हिम्मत हुई कैसी। ये बोलने के बाद वो अपने डिमोनिक ऑरा को रिलीज करके उन सभी की हड्डियां तोड़ना शुरू कर देता है। मोजू तो उससे रहम की भीख मांग रही थी, पर अब तक काफी ज्यादा देर हो चुकी थी। उसका ये क्रूर रूप देखने के बाद तो वहाँ मौजूद सभी लोग काफी ज्यादा डर जाते हैं। वहीं वांग हाओ अपने हाथों को मैश करते हुए उन सभी को क्रश कर देता है। सभी लोग वांग हाओ के अपीयरेंस को देखकर डर रहे थे, पर लिंगिया उसके पास जाकर कहती है कि आप तो कितने ज्यादा अमेजिंग हैं। सब लोग उसे रोकने को कह रहे थे, पर वो किसी की नहीं सुनती, बल्कि वांग हाओ के पास पहुंच जाती है। छोटू ड्रैगन और जिए भी बाहर आ जाते हैं, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि डिमोनिक पावर यूज करने की वजह से वांग हाओ का सेल्फ कंट्रोल खत्म हो गया होगा, पर उन्हें तो पता लगता है कि वांग हाओ पूरे होश हवास में है। वो तो उन्हें कहता है कि क्या बकवास कर रहे हो दोनों, पर वो लिंगिया को अपने पास नहीं आने देता, ये कहते हुए कि मैंने अभी काफी पावरफुल गुंडों से फाइट किया, तो मेरे हाथ गंदे हैं, मुझे धोकर आने दो। वहीं छोटू ड्रैगन और जिए काफी ज्यादा शौक थे। छोटू ड्रैगन तो जिए से पूछने लगता है कि तुमने कहा था ना कि अगर ये मॉन्स्टर बन गया तो फिर ये आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगा। जिए कहती है कि मैं भी तो यही सोच रही हूँ ना कि आखिर इसने अपनी फुल पावर यूज किया तो फिर ये मॉन्स्टर क्यों नहीं बना। वो तो सोच रही थी कि वांग हाओ ने कुछ नया टेक्निक सीख लिया है, जिससे कि उसने डिमोनिक पावर को कम यूज करके ही अपने बॉडी पर कंट्रोल पा लिया है। दूसरी तरफ वांग हाओ को दिखाया जाता है जो कि गांव वालों से काफी हंसते खेलते मिल रहा था। इधर लिंग या मोजू को चेक करने के लिए पहुंच जाती है उसकी बॉडी के पास, जहां वो छोटा सा इंसेक्ट जो उसके साथ साथ था वो हमारे लिंगिया पर अटैक कर देता है। अब हमें तो पता है कि ये इंसेक्ट बॉडी पर कंट्रोल कर सकता है, तो इससे पहले कि वो हमारी लिंगिया की बॉडी पर कंट्रोल कर पाता, वो डीमन जिसे हमने पहले भी देख रखा है वो अपने फ्लेम का यूज करते हुए उस इंसेक्ट को दूर कर चुका था। पर वो इंसेक्ट मरने से पहले लिंगिया की बॉडी में पॉइजन को ट्रांसफर कर देता है, जिससे वो थोड़ी देर के लिए अनकॉन्शियस हो जाती है, जिसे हमारा वांगहाओ संभालता है। उसे इस इंसेक्ट के बारे में कुछ नहीं पता था, तो उसकी इन्फॉर्मेशन उसे ये डीमन देता है। वो तो वांगहाओ से कह रहा था कि thank you इसे संभालने के लिए, वरना वो इंसेक्ट इसकी बॉडी में घुस जाता और फिर इसकी बॉडी के थ्रू इसके माइंड पर कंट्रोल जमा लेता। पर तभी उस डीमन की नजर हमारे वांगहाओ पे पड़ती है, जिसे देखकर वो काफी ज्यादा शौक था। उसे देखकर तो ऐसा लग रहा था जैसे कि उसने भूत देख लिया। वहीं छोटू ड्रैगन का भी इस डीमन को देखने के बाद यही हाल होता है। अगर आप इस डीमन को भूल गए हैं तो मैं बता दूं कि गॉड ऑफ वेल्थ क्लब के चीफ ने इस डीमन को बंदी बना के रखा हुआ था ताकि वो वांगहाओ के साथ फाइट कर सके। पर फिर डीमन वर्ल्ड के दरवाजे को बंद करते हुए ये डीमन वापस अपने वर्ल्ड में आ जाता है। उससे तो वांगहाओ एक गॉड लग रहा था, लेकिन फिलहाल उसे डीमन के वेश में देखने के बाद वो अपनी स्वॉर्ड निकाल लेता है, ये कहते हुए कि आखिर तुम हो कौन और यहाँ क्या कर रहे हो? कहीं तुम स्पिरिचुअल वर्ल्ड के लोगों ने हम डीमन वर्ल्ड के लोगों के खिलाफ कोई साजिश तो नहीं रची जिसको अंजाम देने के लिए तुम यहाँ पर आ गए हो? ये बात सुनने के बाद वांगहाओ कहता है कि लुओ चुआन ने तुम्हें ये सिखाया है और ये बात तो मुझे तुमसे पूछनी चाहिए थी ना कि तुम ह्यूमन हो या फिर डीमन हो। ये सुनकर तो वो बंदा हक्का बक्का रह जाता है। वो कहता है कि तुम मेरे बारे में कैसे जानते हो? जी ये तो कहती थी कि जब तुम्हारे फादर मुझे देखते थे तो अपने घुटने टेक लेते थे ताकि वो मुझे सम्मान दे सके, पर तुम जी की ऐसी बातें सुनने के बाद इस डीमन को काफी ज्यादा शौक लगता है। वो तो कह रहा था कि आखिर कौन हो तुम लोग, उसे ये लोग काफी ज्यादा सस्पिशियस लगते हैं, तो वो अपना मुंह बंद रखने का ही डिसाइड करता है। जहाँ पहले तो वो अपनी गलती की माफी मांग रहा था इन लोगों से, क्योंकि उसने इन लोगों के साथ इतना बुरा व्यवहार किया ना। हमारी लिंगिया पॉइजन से इन्फेक्ट हो चुकी थी, तो यहाँ पर हमारा वांगहाओ उससे पूछता है क्या तुम्हें पता है कि इस पॉइजन का एंटीडोट हमें कहाँ मिलेगा? जिसपे वो डीमन बताता है कि मैं भी उन लोगों से भागकर अभी कुछ देर पहले ही यहाँ आया हूँ, इसलिए उनकी थोड़ी चालों का तो मुझे पता है। ये सुनकर छोटू ड्रैगन को धक्का लगता है। वो तो कह रहा था कि तुम उनके हाथों पकड़े गए थे, कितने अनलकी हो तुम। जी बताती है कि जिस मेथड का प्रैक्टिस ये लोग करते हैं उसके अकॉर्डिंग इस इंसेक्ट को एक से ज्यादा मास्टर कंट्रोल कर रहे थे, तो अगर हम मदर गू का पता लगा लें तो फिर हम इस पॉइजन से रिलीज होने का एंटीडोट ढूंढ लेंगे और ये हमें एक महीने के अंदर अंदर करना होगा, क्योंकि लिंगिया के पास सिर्फ एक महीने का वक्त बचा है, क्योंकि उसके बाद तो ये पॉइजन उसकी जान ले ही लेगा। दूसरी तरफ हमें एक अजीब सी जगह को दिखाया जाता है जहाँ पे चारों तरफ छोटे छोटे इंसेक्ट्स मौजूद थे। वहीं हमें मोजू की तरह ही एक दूसरी लड़की को दिखाया जाता है जिसके पास एक छोटा सा स्नेक था। जीए ने सही गैस किया था कि उस छोटे से इंसेक्ट को एक से ज्यादा मास्टर कंट्रोल कर रहे थे, क्योंकि उसके मरने के बाद इस लड़की को पता लग जाता है। वो तो कह रही थी कि तुम आखिर मर कैसे सकते हो, लेकिन सही है, जाते जाते तुमने आखिर अच्छा तोहफा दिया मुझे। ये बोलने के बाद वो किसी को भेज देती है ताकि वो लिंगिया को पकड़कर उसके पास ला सके, क्योंकि अब वो उसे कंट्रोल जो कर सकती है, तो वो चाहती है कि वो लिंगिया को अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करे। हमें नेक्स्ट मॉर्निंग विलेज का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वांग हाओ लिंगिया को लेकर एंटीडोट ढूंढने के लिए निकल जाता है, जहाँ उनके साथ इस सफर में उन्हें वो डीमन भी ज्वाइन कर रहा था। लिंगिया तो उस गांव से बाहर जाते हुए काफी खुश नजर आ रही थी। वो सभी गांव वाले वांग हाओ को thank you बोल रहे थे उनका साथ देने के लिए। इसके अलावा अगर उन्हें और कोई हेल्प चाहिए तो वो कहते हैं कि हमसे मांग लेना, पर वांग हाओ कहता है कि उस लुओ चेंग को संभालने के लिए उसका ये आउटफिट ही काफ़ी है। दूसरी तरफ़ वांग हाओ अपने मन में सोच रहा था कि ये सब करते हुए भी उसे युशे को ढूंढना जारी रखना होगा, क्योंकि उसका मेन मिशन तो यही है ना, वो युशे को ढूँढने के लिए डीमन वर्ल्ड में आया है। यहाँ जी अंदर से बैठी हुई वांग हाओ को ऑर्डर करती है कि यहाँ से जल्दी निकलो क्योंकि मुझे भूख लगी है और खाना खाना है, और यहाँ से जितनी जल्दी जाएँगे उतनी जल्दी एंटीडोट ढूंढ सकते हैं। दूसरी तरफ़ वो डीमन काफ़ी ज़्यादा गुस्से में था वांग हाओ को लेकर। वो कहता है कि मैं इस पे भरोसा नहीं कर सकता, मुझे रास्ते भर इस पे नज़र रखनी होगी, अगर थोड़ी सी भी सस्पिशियस हरकत दिखी तो मैं इसे वहीं मार डालूँगा। पर फिर वांग हाओ के टोकने पर वो नॉर्मल होते हुए कहता है कि थैंक यू सर, आपने अलाउ किया अपने साथ जाने के लिए। वो कहता है कि वैसे तो मैं इंजर्ड हूँ, लेकिन मैं अपना बेस्ट दूँगा ताकि मैं आपकी मदद कर सकूँ। साथ ही मुझे रास्ता पता है तो आप लोगों को ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा वहाँ तक पहुँचने में। वांग हाओ तो कह रहा था कि मुझे तुम पे ट्रस्ट है, अब जल्दी यहाँ से चलते हैं। उनके जाने के साथ ही ये वाला एपिसोड हो जाता है खत्म।